मैं अपनी गुरिया रानिक सर में तेल डाल दू? सारी दुनिया के पेरेंट्स अपने बच्चों की हेल्प करते हैं कि वो बाहर जाके सेटल हो सकें और हमारे आ मुहबद का मतलब है सर में तेल डाल दू चलो अपा के पास इतने पैसे? अब आपने घर के पेश्टी जहां रिष्टे कमजोर हो जाएं वहां घर टूट जाते हैं ऐसे टूटे हुए घर का मुझे क्या करना है? आप जरा रिष्टों को मजबूत कीजिए घर की दीवारों और छटों को तो हम मजबूत बनागी देंगे मॉडिल स्टील आओ एक मजबूत घर बनाती है जी असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हूँ शाहिद मिया प्रोग्राम खौब से तुबिग तक के इस सफर में बिलिव इन पाकिसान और मेट इन पाकिसान के कॉंसेप्ट के साथ पावर्ड बाइब मॉडल स्टील ग्रूप ऑफ अंडिस्ट्री वियूस जैसा कि आपको पता है कि इस इंट्रेट टीवी का मकसर पाकिसान के सॉफ्ट इमिज को नाशनली और इंटरनाशनली परमोट करना है इस हलसले में हम अलम्दल्ला आज अभी तक वन टू वन लोगों को कवर कर चुके हुए यानि कि 121 लोगों को हम आप तक लाए चुके हुए आज मेरी यह जो एपिसट होने जारी है वन डबल टू यानि कि 122 वी एपिसोड होगी और हमेशा की तरह अपने शवघे में रहते हुए हम ऐसे लोगों को समने लेकर आते हैं जिनोंने मुल्के पाकिस्तान के लिए ना सिर बलके अपनी शवघे में रहते हुए नाम है वोट फेमस नीरो सर्जिंट और नीरो कंसल्टन्ट है लगी एच हॉस्पिटल लाहॉर जनलर हॉस्पिटल लाहॉर जनलर हॉस्पिटल नीकी जवाने के डार्ट साथ बताएंगे कि नेरो सर्जरी में आजकल क्या क्या डिजीज इस कितनी डिवाल पहुंची हुई है और इस मर्स को खत्म करने के लिए गौर्मेंट पंजाब और जो यानि के अगर देखे जाए टेकनालोजी बेस से इस चीज़ का किस तरह से ट्र कर्फ इस बार्ट साथ, डाक्टर उमर फारूप साथ, जाए है कि अपको हज़ की मुबारेक हुआ, और जैसे कि मेरा फॉर्मेट है, वाप उस तबीड तक, सबसे पहले, जाना चाहूंगा कि डाक्टर उमर फारूप है क्या, और आपक एकड़ में प्रफॉर्मस रही है, जो आप थोड़ा से होदी बिताएं और फिर हम आपके जो कुरेंट स्कॉर्ट फोरी है उसको पराएं के लिए अपने प्रोग्राम में बुलाया सबसे पहले यह है कि मैं इस टाइम एज नियुरो सरजिजन इन दाहुर जरनल हस्पिटल में तायानात हूं पिछले आठ साल से मेरा इसी फील्ड से सारा काम है जो कि मैं भी तक करता हूं दूसरा है कि मेरी बेसिक्स वैसे तो पिंडी से हैं मैंने महां से पढ़ा हूं इस खुबे साथ हूं और अपनी खिर्माद इनाम दे रहा हूं इस से इससे इस जालेट है तो अपने पिए लुख करते हैं तो दूसरा आप के लिए अपने प्रेश्ण को आपकी उस्पेशलाइशन नियरो और प्रेशन प्रेंट पिछिएंजरों आपका है आपकी नियरो करते हैं और यह है क्या तोड़ा सा इस डिजीज को बल डिटेल से बताई है बैसिकली यह निरो स्पाइन को रेलेट इसलिए हम करते हैं क्योंकि जो हमारे निरॉन्स होते हैं वह आल अवर दा बॉड़ी जाते हैं अब वह ब्रेन के थू वाया नीचे जो बॉड़ी में ट्रा के निरो सर्जेंस के पास होती है तो यह इसलिए हमेशा किओ कि यह अपने जब भी ऊपर से मैसे ट्रांश्मेट होना है वो वया तो यह एक इंटर लिंक कनेक्शन है कोई अगर सेपरेट चीज होती तो शायद दो फिल्ड होती क्योंकि यह इंटर लिंक है तो इसलिए एक ही फिल्ड कंसेडर होती यह अगर हम इसको आर्थों का रेलेट करें तो वो शीज गलत है और तो वाले से बोन तक लिमेटेड हैं जो स्वाइब से किस तरह तो अब आरे भी उसको डिटेल से बताईए अगर को फ्रेक्शर हो जाए या वो जाए तो वो भी सिर्फिक्स कर सकते हैं लेकिन अगर आप कंसिडर करें तो स्पाइन और निरो एक ही फिल्ड में आती है स्प पाकिस्तान एक वाइद कंट्री है जिसमें और्थो वाले स्पाइन को कंसिडर करते हैं कुछ वो भी सिर्फिक्सेशन के लेवल्स पर लेकिन जैसे अगर कोई ट्यूमर आ जाता है या जहां स्पाइनल कौर्ड का पर इशू आ जाता है तो वहां पे निरो सर्जिंस ही रिक दोनों बड़ी संस्टिव चीजिए यानि के नेरो भी अस्पाइन भी तो इतना स्मार्ट यानि कि मैं सुफ्ट मजज के इनसान गिसे रिक टोनों की स्टर से आप डेल कर लेती हैं बाज या अल्ला की तरफ से होता है या तार दियू दूसरा यह कि यह अगती है इसमें थो जैसे आन्डवोस्कोप बेम के अंदर यह वही वही शर्जरी करते हैं इनसरजरी में मैं क्यों ल॥ी मुहमें 3 फरेजिचों कि म॒मट रिकॉयर होती हैं यह वर की इस तो प्रकार शाया और ऐंग वह अच्छा हुआ है कि निरो तो इंसान एक आम इंसान भी तोड़ सा गिब्राल सा जाता है और सेकंड इस्पाइन के आज का डिजीज इस पाकसार बहुत जादा बढ़ा है और इस्पेशली हम ने देखा है कि वुमन्स में अमारी लेडिस में बहुत जादा यह आ रहे है प्रॉब्लम तो आप इ स्टाइल पर आजाता है कि अकसर लोग अब ट्रेंड चल गया जैसे माना सौफवेर का या या इटी डिपार्टमंट में आप 24 आर्स के लेप टॉप किया कि एक चेर पर बैठे होता है जिसे आपके पोस्ट्रेस भी खराब हो जाते हैं गर्दन का भी अंगल चेंग होता है इसी तरह दोनों के अंगल चेंज हो जाते हैं उसकी वजह से जो डेस्थ हर्में होते हैं इसकी टिह पिर और की इसे बिंघ मार या इसको होते हैं बाजों में नमनेस होगी इधर सारी पेन वगारा ये डिवेशन होगी गर्दन में चेकर आना ये वाले मामलाद चुरू जाते हैं और जो ये बेसिकले मारे लाइफ स्टाइल से ज्यादर रिलेटेड है डाइट के भी ऑबिसली एफेक्ट है पहले डाइट अच्छी होती है वहारी डाइट भी अच्छी नहीं के बंदा कहें के को बहुत सॉलिड चीजें खाते हैं तो ये वाली सारे अस्पेक्ट जो ब्रेन है उसको हम इसलिए कंसिडर इतना अच्छा नहीं करते थे पहले जमाने में हमारे कुस्ट इंटर्वेंशन नहीं थी मालब सीटी स्कैन ल प्रोग्राम करने का एक मकसब यह कि लोगों का वेरनेस में कि अगर कोई है किसी को कोई चकर आते हैं कोई उल्टियां करता है वामटिंग कर नौजिया रहता है या किसी को दोरे पढ़ते मेरकी के तो वह इस चीज़ को ऐसी लेकर लटके रेंडम बस अकीम के पास चला गय मेडिकल स्टोर पर चला गया उदर से पैन किलर लेली वामटिंग के दवाई ले ले ली यह वाली सारी चीज़ ने तो वह चीज़ें इन जो नहीं इंट्रवेंशन नहीं सीटी के आपको फोरन हम रफली कहते हैं कि अगर आपको 15 दिन या महीना लगतार यह वाली चीज़ कि अगर कोई शुरू जाएं तो हम कहते हैं कि या सीटी स्कैन खिरा ले लिए अमारा एक रहा ताके अगर कोई शक्या तो हमारा दूर हो पहले सब्सक्राइब पहले इसलिए बैठता था कि लोग ऐसी चलते आते थे वो लंबा लंबार सा खोमा चलता रहा या कोई मसला प् लाट साथ यह बड़ी इंपोर्टेट बात कि यह अपने इसके अपर मजीद बात करेंगे लेकिन इस वक्त अमारा एक ब्रेक का टाइम है जी नादिन आप देख रहे हैं कि अब्र इस अपर दी शॉट ब्रेक यह जो अब लागा है इस लाइफ इस लाइफ इस लाइफ तर अफर दी शॉट बेक नमाज बैठ के पढ़ें सीडियां कम से कम चलें कोई जुकने वाला काम ना करें को हैवी वेट ना उठाएं जुक के तो यह सारे मामलात होते हैं जो हम सीकर्स वाइस पेशन्ट को बताते हैं पर उसे ही होता है कि वह कभी पहले में ही बतर हो जाएग अब जो है और स्पाइन स्पेशलिस्ट भी है डरसब आप सबी बात ती कि लाइफस्टाइल इसमें बहुत इंपॉर्टन है और डाइट भी काफी हाता है ठीक है डरसब एक हैल्दी लाइश्टाल क्या होना चाहिए आपके लिए जिस इस प्राप्लम से क्योंकि मुझे बत है कि हैल्दी लाइफस्टाइल क्या है जिसको अफनाते हुए इस बिमारी से अवाइट किया जा सकता है ठीक है एल्दी लाइफस्टाइल में है कि एक तो जॉब डिस्क्रिप्शन है जैसे कि लोगों का बैटने कई काम है एक तो चलें जो रूटीन में आगे पीछे चलते हैं वो उनका एक और मसले है जैसे अब आई टी डिपार्टमेंट हमारे पाकिस्टाइब बहुत काम करें तो बीच में टू आर्स के बाद हाफ़ार की ब्रेक लें उसमें थोड़ा सा वाक करने दूसरा यह है कि हमारी लाक आफ एक्सराइज बहुत है हम लोग अपनी फिज एक्टिविटी बहुत रिडियूस कर दी है कि यह बस मुबाइल हो गया दूसरा यह जो आई टी वाले डिपार्टमेंट हो गया लैप टॉप्स होगी इनहीं के आगे हम बैठे रहते हैं नहीं हमारी फिजिकल एक्टिविटी बहुत सब्सक्राइब हमें करनी चाहिए ताक कि आपकी बॉड़ी इन शेप भी रहे कोई चीज अब नॉनमल हो भी रही है तो भी बेतर हो जाए डिस्क बार बर निकलती इसलिए है कि लोग खाना कहा के बैठ चाते हैं बैठे रहते हैं खाएंगे वहीं बैठे रहेंगे खाएंगे फिजिकल एक्सराइज गर आपी कि आप तक रिजिस्ट करेगी अपना नॉर्मल पोस्टर मेंटेन करने को तो कोशिच ही करने चाहिए कि फिजिकल एक्टिविटी एट लिस्ट वन आर डेली होनी चाहिए दूसरा अगर आपका कोई प्रोलॉंग पोस्चर है तो वह आप हर दो गंटे बाद 15-20 मिनट्स के बाद चेंज कर लिया ताकि आपका वो कंडिनस पोस्चर ने रहे आपकी बाड़ी इंड शेप रहे वह खराब हो जो यह नंबे अर्से तक यही चीजें करने के वज़जा से सारा कुछ निफॉर्मटी पैदा होती है कई लोग के स्पाइन टेडी हो जाती है कई लोग के औ था कि शुषानी करें कि उसको बोलते हैं उसके साहता है तो हम पहले सबसे पहले कहते हैं कि हबना लाइफस्टाइल मोडिफाइड करें अगर क desarroll क्र पर लोग सिटिंग करता है उपने सिटिंग करता है तो शुषे पेधर करें उठने वैठाल पॉस्टे बेश्चर बेतर कर अगर उसके खुद नहीं करने उसमें यह होता है कि डेली पेसिस पे एक या दू घंटे के लिए फिजियो थेरापिस के पास आके टिपिकल जो उस मुसल से रिलेटेड जा उस एरिया से रिलेटेड एक्सराइजिस नहीं वह कराते हैं फिर उनसे भी पैनिंग हो जाती है पढ़ेंगे चीजे मालब जैसे कमोड यूज करेंगे हम पिशन को कहेंगे कमोड करें नीचे ना बैठें नमाज बैठके पढ़ें सीडियां कम से कम चलें कोई जुकने वाला काम ना करें को हैवी वेट ना उठाएं जुक के तो यह सारे मामलात होते हैं जो हम सीकोस वाइ पर यह सारे मोह मनतासर जीए परसेप्शन यह आपकी जो सफ़री यह वाकिया लास उप्शन है तो इसमें लोग डड़े होते हैं बहुग जादा कर रिस्क नहीं लेते हैं तो यह यह जाएं पतानी क्या होने वाला है जी आप बल्कु ठीक है लोगों गा एक्शन अब पु दूसरा सरजन्स थोड़े से ने रैपिड हो गए हैं तीसरा यह है कि पहले लोग जाते निरो सरजन्स के पास नहीं थे और्थों वलों के पास जाते थे और्थों उन्हों की डुमेन ही नहीं है जब आप किसी रॉंग प्रोफेशनल के पास जाओगे तो आपकी चीज खराब होगी अगर सो में से बीस तीस खराब हो जाएंगे तो वह बीस तीस ज्यादा ग्लेम करेंगे बजाए इसके वह सेवंटी जो ठीक हो है तो पहली जीज़ यह है कि आपके पास प्रोफेशन वाला सही चूज करना है कि किस के पास आना जाए मेरो सरजन के पास आना और्थों करेंगे बाले के पास दूसरा इये के स्वारे कॉंसेट्स खोर ओर यह consumption अब सर्जुरी यह मेरे कर लेते हैं यूज कर लेते हैं दूब्स यूज तखर मॉत दूज़ नहीं पाले चीज़ और सुछी खोड़ Western यह जो सिख्फरी उफ फिरन्स से फॉर मंन्स का टाइम करोड़ी। कि अब इसके बेखर आगर नहीं है। आपको अपन्स सफ़ेश्च ए मैसज़ है। भी मैस्भी है कि लोको ब्रबाण लेचे भीघा को का डाकर से पारकश। करें आएं अपना मसला बताएं और यह ज़गा अच्छा इसमें सेक्स रेड कितना है सक्सेस रेड इस सर्जरी कंप्लिकेशन वगारा यह बड़ी इंपॉर्टन चीज है करें कि सेस्रेड ना कोई भी सर्जरी करें तो फर्टन आई नहीं तो फ्री टॉफाइब सेस्ट घ्रिसक होता कुछ अनस्थीजिया की कम्लिकेशन रो सकते हैं कुछ सर्जर्ण की हो सकते हैं उसमें इंफेक्शन हो सकता है जब ज़्यादा याप कोई कमर से CSF लीक उसकता है इससे जएदा और कोई बहुत ब्लाइंड सर्जन ना हो तो और कोई एस सच कम्लिकेशन ही तो आप कहलें कि 3-5% प्रिस्क होता है इसके इलावा 95% अछर्ट बाकी सर्जनक पर बाकी सर्जन सर्जन करता है कुछ यह आप पेशन्स को चाहिए खायए प्टूस करते हैं इस धुझर में अच्छा फॉट पार्ट कि इजएज और और थे डिखा है वाट नेरो की बात कर लिए बड़ा आप जोब आप चूब तो लौहार ने काया बेटे हैं जहां पूरे पंजाब से लोग आते हैं नोडो हर तरह से रूलर एरिया से अमीर गरीब का कोई वहां फारक नहीं है तो अमुमल यह दोलो जो डिजीजी जिसको अपील करते हैं अप क्या देखते हैं किस शोपे से और कहां से लोग जादा याली के मुतवस्त तब क कह सकते हैं उसको लीड क्लास कह सकते हैं या प्रैक्टिस भी आप देखते होंगे तो कौन से लोग जादा यानि इसमें इसके फैक्टिड है बेसिकली जो यहां पर हमारे पर चर्नल हुस्पिटल में आते हैं वो मेडियोकर फैमिली ज्यदा ओके जो थोड़ी सी एक्स्ट् कि रॉँटे मेरे पास जो जर्नल में आता है वो कि नर्मल ही होता है जो और कोई नहीं लेता है उंबल farms दमार्टेटेटबल ही उस्कीड़्ूक्से यह वह सी इसधीयांस नहीं होता है कि एम पास ऑदस्लाइए और पर चर्चेश तो वैसी आजाते हैं कभी कि वा जो डिफिकर्ट मोस्ट केसी होते हो करते हैं तो फिर हमारा वो एक टॉर्ण आवर रेट और ओर अवर रिशो हमारी जो अपनी हमारी सीखने कि है वो बहुत स्ट्रॉंग हो जाती है मिल्कु ठीक जी नाजरे आप देख रहे हैं तो मिरता कि सफ़र में मेरे साथ जो गेस्ट हैं डाक्टर ओमर फारुक साथ और इस वकर टाइम हुआ है सिर्ध डार से ब्रेक का मिल्ट हम अफ्र प्र ब्रेक तर अलखे आपर दीक ब्रेकूम में ब्रीक तर अश्वायरी के देखे हैं कई ड़िज़ दफा चल कर सकता है यह जैसे हमारे पास कुछ पेशिएंट साथ हैं जो नस्प भटे के साथ आते हैं वना बीपी उनका बहुत सज़ादा हुआ जाता है अब वो चाहे सोच यह जाते हैं तो अगर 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 पाकसान में इंफलेशन तो कम होना जरा पॉसिबल कम लग रहा है बाकी स्टैस खुद पेशिएंट को कौंसल करके या उसको खुद इस तरह का हो जाना चाहिए कि वो जरा उन चीजों को सब्सक्राइब को जिए डिली बेसिच की चीज़े आप इनको जितना सर पे सवार करोगे यह तो आपको उपर आपको नीचे गिराती है अच्छा आपकी मिस्स भी डॉक्तर है ठीक है और आप भी डॉक्तर ओमर यह दिखा जाता है एक अन्या डॉक्टर की फीमेल के सात्थ ही शादी होती है उसके बाद एक नया अंपाय खड कि कई दफा काम चल जाता है कि हर फील्ड में ऐसे कि कोई बंदा बहुत जादा सक्सेस कर जाता है कोई बंदा नॉर्मल रूटीन में चलता है कोई बंदा अब इतक हमारा फिर लाल नॉर्मल रूटीन वाला चलता है यानि के नार्मल अभी आप यानिके अभी हमने क्लाइम कर आप definition करें सक्सेस है जी कि आपकी basically mental satisfaction है जो आप किसी भी चीज को achieve करने में ले सकते हैं चाहे वो पैसा है चाहे आपकी जौब है चाहे आपका future है चाहे आपके घर में किसी के साथ रिष्टा अच्छा भी जोड जाए और उसके विज़ से mental satisfaction है तो भी आपकी success है तो success मुख्तिक किसम की मुख्तिक टाइम में जाए हर इंसान की success की definition different होगी कि उसकी अपनी approach के मताबए बीजल के मताबए या उसकी aim के मताबए कुछ जाए सब आपकी क्या है मेरा aim था जी neurosurgeon बनना वो अलम्दलिला मैं बन गया हूँ बाकी आगे अल्ला कम जाबी दे इंशाला और मजी तरकी करें यह मैं लोगों को serve करें लोगों को aware करें कि यह किस तरह चीजें हैं जो के मुझे लगता है कि हमारी इस इंवायर्मेंट में कि लोगों को neurosurgeon का idea ही नहीं है कि वो क्या-क्या चीजें ठीक कर सकता है रड़ सब मैं एक आखरी बात करूंगा बल्के आपसे रिक्वेस्ट भी करूंगा मैं दुनिया में पाकिस्तान में रहते हुएं लोगों के खालाद बहुत देखे हैं बदलते हुए और पाकिस्तान की इनफलेशन में रहते हुए जिस तरह के लोग टाइम गुजारे अगर्पत का बहुत अग्तियार है मैं आपसे तक्वास भी यह करूंगा कि इस सद्का जारिया भी रड़ सब करें जो आपके पास आते हैं चाहे होस्पिटल में या इस प्राइविट होस्पिटल में आप कमसकम जतना रिलीफ उनको दे सकते हों वो जरूर देजएगा यह इक सद्का जारी है यही सबज़े आपकी प्रैक्टिस है यही दुआइं आपको आगे लें कि आप बनको ठीक है अड़ एंड जो कहते है ना बच्छना वही है जो आपने अपने अपर लगाए बाकी दो सब यही रहा जाए तो इंशाल्ला मेरी कोशिश पूरी है इसी तरह कोई नपके सद्का जारी है ना कड़े इंशाल्ला होफुली मेरी भी धुआइं आपके साथ है यह नाजरे आप देख रहे थे कि आज पाबो से तविटा के इस सफर में मेरे साथ डाक्टर अमरे फारुक साम मजूद थे अमीद है कि आपको हमेशा की तरह हमारी एपिस्ट को पसांदाई होगी इसके साथ शाहिद मिया को अजाज़त दीजिए अगले सफर में अखले मेमान के साथ हम मिलेंगे पाकिसान के सौफ्ट इमिज को परमोड करते हुए पावर बाई मॉरस ट्रिल गूर्प ऑफ कंपरिस के साथ इजाज़त दीजिए पाकिस्तान जिन्द करते हैं कि वो बाहर जाके सेटल हो सके हैं और हमारे मुहबद का मतलब है सर में तेल डाल दो चल अब अब आपके पास इतने पैसे अब आपने घर के पिश्टी जहां रिष्टे कमजोर हो जाएं वहां घर टूट जाते हैं ऐसे टूटे हुए घर का मुझे क्या करना है तो को मजबूत कीजिए घर की दीवारों और छटों को तो हम मजबूत बनागी देंगे मॉडल स्टील आओ एक मजबूत घर बनाते हैं